हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 3.3 से क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, number of children in six different classes are given below. कहा गया है कि सिक्स डिफरेंट क्लासेस यानी छः अलग अलग क्लासों में जितने चिल्ड्रंस हैं उन्हें यहाँ नीचे दिखाया गया है। Represent the data on a bar graph, और ये जो डाटा यहाँ पे दिया गया है उसे एक बार ग्राफ में शो कीजिए। तो देखिए यहाँ पर ये क्लासेस हैं fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, और यहाँ नंबर ऑफ़ चिल्ड्रंस दिए गए हैं कि फिफ्थ क्लास में वन हंड्रेड थर्टी फाइव चिल्ड्रन है, सिक्स्थ क्लास में वन हंड्रेड ट्वेंटी स्टूडेंट्स हैं या चिल्ड्रंस हैं, इस तरह से दिया गया है। तो हमें क्या करना है, इस डाटा के लिए एक बार ग्राफ बनाना है। तो देखिए आप इस तरह से एक बार ग्राफ बनाएंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर इस लाइन पे मैंने ये क्लास शो करी है, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. आपने बराबर दूरी पर इस तरह से ये निशान लगा लेने हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैंने नंबर ऑफ़ चिल्ड्रन शो करे हैं। देखिए जीरो से लेकर टेन तक ये वन यूनिट है और ये वन यूनिट जो है मैंने टेन चिल्ड्रंस के इक्वल लिया, यानी इनके बीच में टेन टेन का गैप है, ठीक है। अब देखिए मैंने ये नंबर ऑफ़ चिल्ड्रन कहाँ तक लिए हैं, वन हंड्रेड फोर्टी तक लिए हैं। वन हंड्रेड फोर्टी तक क्यों लिए हैं? क्योंकि यहाँ पर ये जो डाटा दिया गया है इसमें सबसे ज़्यादा जो चिल्ड्रंस है वो वन हंड्रेड थर्टी फाइव तक है, तो मैंने इससे थोड़ा सा ज़्यादा वन हंड्रेड फोर्टी तक जो है नंबर ऑफ़ चिल्ड्रंस लिए हैं। अब देखिए यहाँ पे दिया गया है कि फिफ्थ क्लास में वन हंड्रेड थर्टी फाइव चिल्ड्रंस हैं। तो देखिए ये है फिफ्थ क्लास, ठीक है। तो अब हम यहाँ से 135 तक जाएंगे। तो यहाँ से देखिए ऊपर की तरफ जा रहे हैं हम, तो 135 कहाँ पर आएगा, देखिए 130 और 140 के बीच में ये क्या है 135। तो यहाँ पर जो है 135 है, तो यहाँ पर आप हल्का सा एक निशान लगा लीजिए इस तरह से, ठीक है, और इसे नीचे की तरफ मिला लेंगे। तो देखिए यहाँ पे 135 था, तो मैंने यहाँ पे निशान लगाया और इसे इस तरह से देखिए यहाँ नीचे मिला दिया है, ठीक है। तो फिफ्थ क्लास के लिए बार बन चुका है कि फिफ्थ क्लास में कितने स्टूडेंट्स थे, 135 स्टूडेंट्स थे। अब देखिए सिक्स्थ क्लास में कितने चिल्ड्रंस हैं, 120। तो अब सिक्स्थ क्लास के लिए बार बनाएंगे। तो देखिए ये है सिक्स्थ क्लास, ठीक है। तो अब हम यहाँ से ऊपर की तरफ 120 तक जाएंगे, क्योंकि सिक्स्थ क्लास में 120 स्टूडेंट्स हैं ना। तो देखिए ये है 120, ठीक है। तो यहाँ पर हम निशान लगा लेंगे इस तरह से। देखिए आप स्केल की हेल्प से लगा लीजिए तो आसानी से लग जाएगा। देखिए 120 है ना, तो यहाँ पर मैं निशान लगा लूँगी, ठीक है। अब इसे नीचे की तरफ मिला लीजिए। तो देखिए जो निशान मैंने लगाया था उसे ये नीचे की तरफ मिला लिया। तो सिक्स्थ क्लास का बार बन चुका है। अब सेवन्थ क्लास में देखिए कितने स्टूडेंट्स हैं, सेवन्थ क्लास में 95।
तो देखिए ये है सेवन्थ क्लास, ठीक है। तो यहाँ से अब हम ऊपर की तरफ 95 तक जाएंगे, क्योंकि सेवन्थ क्लास में 95 स्टूडेंट्स है ना, तो यहाँ से ऊपर की तरफ 95 तक जाएंगे। तो देखिए 90 और 100 के बीच में यहाँ पर जो है 95 आएगा, ठीक है। यहाँ पर 95 आ रहा है, तो देखिए ये है 95 ना, तो यहाँ पर निशान लगा लीजिए इस तरह से, ठीक है, और इसे नीचे की तरफ मिला लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो मैंने निशान लगाया था उसे यहाँ नीचे की तरफ मिला लिया। और देखिए ये बात आपने ध्यान रखनी है कि ये जो बार आप बना रहे हैं, ठीक है, इन बार की जो चौड़ाई है सबकी एक जैसी ही रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए एट्थ क्लास में कितने चिल्ड्रन हैं, हंड्रेड। तो एट्थ क्लास में हंड्रेड चिल्ड्रन हैं। तो देखिए यहाँ पर है ये एट्थ, ठीक है। तब हम यहाँ से ऊपर की तरफ जो है हंड्रेड तक जाएंगे। तो ऊपर की तरफ जाएं तो देखिए यहाँ पर ये है हंड्रेड, ठीक है। तो देखिए ये है हंड्रेड। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे देखिए स्केल रख लिया और यहाँ पे निशान लगा दूँगी, ठीक है। अब इसे नीचे की तरफ मिला लीजिए। तो देखिए मैंने ये निशान लगाया था, ये मैंने नीचे की तरफ मिला लिया है, ठीक है। उसके बाद देखिए नाइन्थ क्लास में कितने चिल्ड्रन हैं, नाइन्टी। तो देखिए ये है नाइन्थ क्लास। तो अब हम यहाँ से ऊपर की तरफ नाइन्टी तक जाएंगे। तो देखिए इस तरह हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए ये है नाइन्टी, ठीक है। तो देखिए ये नाइन्टी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं निशान लगा लूँगी स्केल की हेल्प से, इसी की सीध में, नाइन्टी की सीध में मैंने ये निशान लगा लिया, ठीक है। अब इसे नीचे की तरफ मिला लीजिए। तो देखिए जो निशान लगाया था मैंने इसे नीचे की तरफ मिला लिया है। अब देखिए टेंथ क्लास में कितने चिल्ड्रन हैं, एट्टी। तो देखिए ये है टेंथ क्लास। अब यहाँ से हम ऊपर की तरफ एट्टी तक जाएंगे। तो यहाँ से ऊपर की तरफ एट्टी देखिए यहाँ पर है एट्टी, ठीक है। तो देखिए इस तरह से मैं स्केल रख लूँगी यहाँ पर, ये एट्टी है ना, तो एट्टी की सीध में यहाँ पे निशान लगा लीजिए। तो अब देखिए जो निशान लगाया इसे हम नीचे की तरफ मिला लेंगे। तो देखिए इस निशान को हमने इस तरह से यहाँ नीचे की तरफ मिला लिया है। तो देखिए ये बार ग्राफ बन चुका है। अब उन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं, उन क्वेश्चंस के आंसर देंगे। ए पार्ट देखिए क्वेश्चन पूछा गया है, how would you choose a scale, कि बार ग्राफ बनाने के लिए आप स्केल को किस तरह से चूज़ करोगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो स्केल चूज़ किया वो कैसे चूज़ किया है, देखिए मैंने क्या कहा था कि मैंने यहाँ पर वन यूनिट जो है टेन चिल्ड्रंस के इक्वल लिया है। तो यहाँ पर स्केल क्या चूज़ किया है मैंने, one unit is equal to ten children.
तो ए पार्ट का आंसर है कि one unit is equal to ten children, ये स्केल मैंने चूज़ किया है। अब बी पार्ट देखिए, पूछा गया है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. तो देखिए हमें यहाँ पर एक क्वेश्चंस दिए गए हैं, हमें इनका आंसर देना है। फर्स्ट पार्ट देखिए, पूछा गया है which class has the maximum number of children and the minimum. ये जो डाटा हमें यहाँ पे दिया गया है इसे देखते हुए हमें बताना है कि किस क्लास में सबसे ज़्यादा चिल्ड्रन थे और किस, किस क्लास में सबसे कम। तो देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा चिल्ड्रन किस क्लास में है, फिफ्थ क्लास में, कितने 135। और सबसे कम चिल्ड्रन कौन सी क्लास में, देखिए टेंथ क्लास में सिर्फ 80 चिल्ड्रंस हैं। तो बी पार्ट का आंसर है कि fifth class has the maximum number of children and tenth class has the minimum number of children, कि फिफ्थ क्लास में सबसे ज़्यादा चिल्ड्रन है और टेंथ क्लास में सबसे कम चिल्ड्रन है। अब बी पार्ट का सेकंड पार्ट देखिए, क्वेश्चन पूछा गया find the ratio of student of class sixth to the student of class eighth. कहा गया है कि क्लास सिक्स्थ के स्टूडेंट्स का क्लास एट्थ के स्टूडेंट्स से रेशियो बताइए कितना है। क्लास सिक्स्थ में कितने स्टूडेंट्स हैं, 120, और क्लास एट्थ में कितने स्टूडेंट्स हैं, 100। तो ratio of students of class sixth to class eighth, तो क्लास सिक्स्थ के स्टूडेंट्स का क्लास एट्थ के स्टूडेंट्स के साथ रेशियो। देखिए क्लास सबसे पहले किसका पूछा है, दिया क्लास सिक्स्थ का पूछा है, ठीक है। तो पहले क्लास सिक्स्थ के स्टूडेंट्स लिखेंगे 120 रेशो, फिर क्लास एट्थ के स्टूडेंट्स लिखेंगे, क्लास एट्थ के कितने हैं, 100, ठीक है। अब देखिए वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल हो जाएगी, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, तो क्या आया सिक्स रेशो फाइव। तो क्लास सिक्स्थ के स्टूडेंट्स का क्लास एट्थ के स्टूडेंट्स से रेशो कितना है, सिक्स रेशो फाइव। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.